भाई साहब, इस साल का सबसे भारी एनिमे आ गया और अब कहा हो? और इस एनिमे का नाम है solo leveling. लेकिन क्यों ये एनिमे इतना पॉपुलर है? क्यों ये एनिमे इतना एंटिसिपेटेड एनिमे है? क्यों crunchyroll इतना पैसा लगा रहा है प्रमोशन और मार्केटिंग के लिए? क्यों क्यों क्यों? सभी का आंसर इस वीडियो में मिलने वाला है। मतलब ए टू जेड आपका क्लियर हो जाएगा कि ये एनिमे है क्या, कहाँ से आया, किस लिए आया, इतना फेमस क्यों हो रहा है। तो आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए या चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही होगा। तो पहले इसका हिस्ट्री के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले मैं बता दूं कि ये एक कोरियन वेबटून या फिर कह सकते हैं कि एक मानवा से अडेप्ट किया गया एनिमे है, जिसका स्टोरी लिखा है चूगोंग ने और इलुस्ट्रेट या फिर कह सकते हैं कि ड्रॉ या फिर कह सकते हैं कि बनाया है जांगशु रॉक और गीशुंग रोंग ने। और ये वेबटून 14 फरवरी 2014 से स्टार्ट हुआ था ओरिजिनली और एंड हुआ है 14 वॉल्यूम और 270 चैप्टर के साथ। फर्स्ट सीजन 19 मार्च 2020 को खत्म हुआ था और सेकेंड सीजन शुरू हुआ था 1 अगस्त 2020 से और सेकेंड सीजन एंड हुआ था अपना दिसंबर 2021 तक। मतलब ये मानवा 6 साल तक चला और ऑफिशियली ये मानवा एंड हो चुका है। अगर आप मानवा या मांगा या फिर कॉमिक पढ़ने के शौकीन हैं तो आपको पता ही होगा कि image communication is much better than the translation communication. ऐसा मैं क्यों बोला, थोड़ा सुनिए कि ये मानवा का official English dub second season से स्टार्ट हुआ था, लेकिन उससे भी पहले फर्स्ट सीजन से ये मानवा ने पूरे ऑडियंस का दिल जीत लिया है। मतलब इसका इतना अच्छा स्टोरी टेलिंग और ब्यूटीफुली ड्रॉन फैंटेसी वर्ल्ड आपको बहुत ही इंप्रेस करेगा। अभी इसके एनिमे पे आते हैं। तो इस एनिमे का अनाउंसमेंट crunchyroll ने दो साल पहले एनिमे एक्सपो 2022 में किया था और कहा था कि ये एनिमे को ए वन पिक्चर एनिमेट करने वाले हैं और ये भी कहा था कि ये एनिमे हिंदी के साथ इंग्लिश और बाकी लैंग्वेजेस में भी रिलीज होंगे जो अभी हो रहा है। तो आप सभी को तो पता ही होगा कि 20 दिसंबर को मुंबई एनिमे फैंस के लिए पीवीआर मेशन थिएटर में crunchyroll ने solo leveling का एक्सक्लूसिव प्रीमियर रखा था, जहां मैं जा नहीं पाया। अभी क्यों, अगर आप पूछोगे तो मैं दूसरे स्टेट में रहता हूं तो मैं मुंबई जा नहीं पाऊंगा। लेकिन 6 जनवरी को अपन ने ये एनिमे का फर्स्ट एपिसोड देख लिया, वो भी हिंदी में, और ये एनिमे मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा। जस्टिस किया है थोड़ा बहुत, क्योंकि अगर देख मैं बोल सकता हूँ कि एकदम सॉलिड नहीं किया, थोड़ा कमी है इसमें, लेकिन अभी देखते हैं आगे का एपिसोड कैसे कैसे डेवलप होता है। इसका हिंदी डबिंग में ए क्लास दूंगा, मुझे इसका एनिमेशन भी अच्छा लगा तो इसको भी मैं ए क्लास दूंगा, एस क्लास नहीं बोल सकता। अभी इसके कास्टिंग के बारे में थोड़ा बात कर ही लिया जाए। बॉलीवुड एक्टर अली फजल ने सॉन्ग चिवोल को इस एनिमे में आवाज दिया है, वो भी हिंदी डब में, जो बहुत ही ज्यादा फिट बैठ रहा है। उनको और भी कैरेक्टर्स को आवाज देने चाहिए नए नए एनिमे के लिए। उनका आवाज मतलब सॉफ्ट और मतलब थोड़ा जवान टाइप आवाज है। और साथ ही सुंग जिनवो को आवाज दिया है राजेश शुक्ला सर ने, सुंग जिन्हा को आवाज दिया है रिया सेन गुप्ता मैम ने, गु गुहान को आवाज दिया है किशोर भट्ट सर ने, किम सांगशिंग को आवाज दिया है अर्चित मौर्य सर ने, ली जुहो को आवाज दिया है शाइनी प्रकाश मैम ने, गो म्यूंगवोंग को आवाज दिया है वर्मित कुमार सर ने, पार्क बॉम शिक को आवाज दिया है ईश ठक्कर सर ने, कांग जोंगवांग को आवाज दिया है हर्ष शर्मा सर ने और जू जोंग वोंग को आवाज दिया है अंकित खरदे सर ने। और इसका स्टोरी मैं नहीं बताने वाला, आप खुद जाइए और इसको एंजॉय कीजिए। तो यही वीडियो को एंड करते हैं क्योंकि बहुत लंबा तो नहीं हुआ लेकिन आप बोर हो गए होंगे। तो तब तक के लिए tata bye bye good night see you and mic drop.